Radhe Radhe friends, आज मैं आप सभी के साथ ऐसी मज़ेदार और चटपटी सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना, जिसे बस कटोरी में बनाइए और कटोरी में ही खा लीजिए। ना ज़्यादा बर्तनों का तामझाम और ना ही ज़्यादा मेहनत का तामझाम। तो चलिए फटाफट से आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और इसी के साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए सारे इंग्रेडिएंट फटाफट से देख लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कप चावल का आटा लिया हुआ है। आप इसके लिए सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पर एक कप सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद से मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें दही डाला हुआ है। सब्जियों में मैंने प्याज और टमाटर आधे आधे पीसेस को छोटे छोटे पीसेस में काट करके ऐड किया हुआ है, बारीक काट करके। साथ में यहाँ पर आधा शिमला मिर्च जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट करके ऐड किया। आप यहाँ पर गाजर, चुकंदर ये सब चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं। तीखे के लिए दो हरी मिर्च और चार से पाँच लहसुन की कली को छोटे छोटे पीसेस में काट करके ऐड किया हुआ है। एक चम्मच जीरा, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा तो इसे भी हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे। साथ में स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। इसी के साथ हम यहाँ पर लगभग पाँच से छः कड़ी पत्तों को छोटे छोटे पीसेस में काट करके ऐड कर देंगे। आपके पास धनिया की पत्तियाँ हैं तो धनिया की पत्तियाँ ऐड कर लीजिए और कड़ी के पत्ते हैं तो कड़ी के पत्ते ऐड कर लीजिए, ठीक है ना। दो से तीन चुटकी हम इसमें सोडा डालेंगे, खाने वाला मीठा सोडा जो मिलता है वही। अगर नहीं हो तो आप यहाँ पर इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कब इनो का इस्तेमाल करना है वो भी मैं आपको बता दूंगी। अभी इस वक्त यहाँ इनो हमें नहीं डालना है, यहाँ पर हमें पानी डालना है। तो हमने एक कप चावल का आटा लिया था तो मैंने यहाँ पर दो कप पानी डाला हुआ है। सूजी के हिसाब से यहाँ पर आप अगर एक कप सूजी लीजिएगा तो एक कप ही पानी डालिएगा, वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। इस तरह का गाढ़ा सा हमें घोल तैयार करना है। अब घोल जैसे रेडी हो जाएगा हम इसे ढक करके 10 मिनट के रेस्ट पर दे देंगे। चलिए जब तक रेस्ट करता है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। हम क्या करेंगे, कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे, एक चम्मच यहाँ पर जीरा डालेंगे। जीरे को हल्का सा भुनने देंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा। दो लहसुन को कलियों को छोटे छोटे पीस में काट करके ऐड करेंगे, एक प्याज काटेंगे और इसे छोटे छोटे पीस में इसमें भी काट करके डाल देंगे। थोड़े से कड़ी पत्ते भी काट करके डालेंगे। साथ में यहाँ पर आधा कटा हुआ टमाटर जिसे छोटे छोटे पीसेस में काट करके ऐड करेंगे। अब टमाटर और प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाए इसलिए हम यहीं पर स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे, जिससे कि टमाटर और प्याज को गलने में आसानी होगी और हमारा कुकिंग प्रोसेस जो है यानी पकने की जो प्रक्रिया है वो थोड़ी जल्दी हो जाएगी। अब नमक को डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिला देना है और थोड़ी देर के लिए भुनने देना है। हल्का सा जब प्याज और टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे तो हम यहाँ पर उबले हुए आलू ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने पाँच से सात लगभग आलू लिए हुए हैं और यहाँ पर उबले हुए आलू अच्छे से छील लिया था। साथ में यहाँ मसाले ऐड कर रही हूँ, जिसमें मैंने यहाँ पर आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला ऐड किया हुआ है। आप यहाँ पर सब्जी मसाला भी ऐड कर सकते हैं, चाहे तो भुना जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, ये सारे मसाले भी ऐड कर सकते हैं। बट बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से मैंने आज की मसाले की रेसिपी शेयर की है। अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे और लीजिए आलू का मसाला तैयार हो गया। इसे साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक जो हमने बैटर रखा था दस मिनट अच्छे से रेस्ट हो गया है। आप इस वक्त यहाँ पर इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं और फेंट करके इसे रख दीजिए और लीजिए अच्छे से बैटर रेडी हो जाएगा। और सोडा रहेगा तो पहले ही डालना है हमें, ठीक है ना। अब हमें क्या करना है, छोटे साइज़ की इस तरह की कटोरियाँ ले लेनी है और कटोरियों को पहले अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर देना है।
जिससे कि जो हमारा नाश्ता है वो कटोरियों में चिपकेगा नहीं। अब हमें क्या करना है, हमने जो मिक्सचर अपना तैयार करके रखा हुआ है वो ले लेंगे और साथ में इसमें दो बड़े चम्मच, आप नॉर्मल छोटी साइज़ की चम्मच है अगर आप तो दो चम्मच समझ लीजिए और बड़े साइज़ की चम्मच है तो एक एक चम्मच यहाँ पर हम इस तरह से मिक्सचर को डाल देंगे। अब डालने के बाद क्या करना है, हमने जो आलू का मसाला तैयार करके रखा हुआ उसमें से हम एक चम्मच आलू का मसाला लेंगे और अपने हाथों पे इस तरह से रख लेंगे और इसकी छोटी छोटी सी हमें बॉल्स बनानी है। बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ की नहीं बनाइएगा, जिस हिसाब से कटोरियाँ रहेंगी उस हिसाब से बनाइएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि छोटी छोटी बॉल्स रहेंगी तो आराम से आप इसमें दो से तीन बॉल्स को अच्छे से डाल दोगे, जिससे इनका टेस्ट और फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा नाश्ते में। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर एक छोटी सी बॉल बना करके रेडी कर ली हुई है। अब इसी तरीके से दूसरी वाली बॉल भी बना करके रेडी कर ली हुई है और इस तरह से छोटे छोटे मैंने बना करके थोड़ी थोड़ी दूरी पर इन्हें रखा हुआ है, देख सकते हैं आप सभी। और इसी तरीके से मैंने तीसरी भी बना ली। सेम प्रोसेस के साथ सभी कटोरियों में हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना करके हमने स्टफिंग की और थोड़ी थोड़ी दूरी पर रख देंगे। इसके बाद से इसके ऊपर से एक बड़ा चम्मच हम इसमें बैटर डालेंगे और थोड़ा थोड़ा यहाँ ध्यान ज़रूर रखिएगा कि थोड़ा सा हमें कटोरियों में जगह छोड़ना है ताकि जब हमारा नाश्ता फूल करके ऊपर की तरफ आएगा तो इसमें थोड़ा जगह होना चाहिए इसके फूलने के लिए, ठीक है ना। हल्का सा इस तरह से टैप टैप कर देंगे जिससे कि नाश्ता अच्छे से सेट हो जाएगा कटोरियों में। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर मैंने पहले ही एक भगोने में दो गिलास पानी रख दिया हुआ था ढक करके और इसमें एक उबाल आने दिया हुआ था। अब पानी का निशान जो होता है खास करके बर्तनों में पड़ जाता है, तो यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है, नींबू का इस तरह से कट लगा करके छिलका ले लिया हुआ है। इस ये नींबू का रस मैंने निकाल दिया हुआ था। अगर आपके पास नींबू है तो आप इस तरह से जूस या तो उसमें एक से दो ड्रॉप डाल दीजिए, अगर आपके पास छिलका पड़ा हुआ है तो छिलका डाल दीजिए। इससे जो है बर्तनों में पानी के निशान नहीं पड़ते हैं और बर्तन बिल्कुल क्लीन रहते हैं। इसके बाद से हमें नाश्तों को इस तरह से कटोरियों को रख देना है स्टैंड के ऊपर। अब ढक करके इसे हमें रख देना है 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए। अच्छे से ये 10 से 15 मिनट में पक जाएंगे और अभी आप सभी देख सकते हैं कि पूरी तरीके से ये फूल करके ऊपर तक आ गए हैं कटोरियों के। तो अब हमें क्या करना है, इन्हें निकाल देना है, निकाल करके रख देना है नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए। थोड़ी देर में जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तो आप इसे बहुत ही आसानी से अपने हाथों से छू सकोगे। और धीरे धीरे एक बार हमें चाकू से यहाँ पर अलग कर लेना है कटोरियों से। अब यहीं पर मैं बता दूं कि आप चाहें तो इसे डायरेक्ट इस तरह से कटोरियों में खा सकते हैं, बट एक बार मैं आप लोग को डिमोल्ड करके दिखा रही हूँ कि कितनी आसानी से ये कटोरियों से निकल जा रहे हैं। हमने ऑयल लगाया हुआ, तो या तो आपका मन हो तो डायरेक्ट कटोरी में ही ले लीजिए और चम्मच से कट करके खा लीजिए, या फिर बस इस तरह से आप इन्हें निकाल करके और छोटे छोटे पीसेस में कट करके तब खा लीजिए। मुझे आपको दिखाना है क्योंकि इसमें बीच में आलू की स्टफिंग हमने लगाई है तो वो किस तरह से दिख रही है, तो वो भी मैं आप लोग को दिखाने के लिए यहाँ पर इन सभी को निकाल करके डिमोल्ड करके दिखा रही हूँ। इसी के साथ बता दूं कि आप चाहें तो इस तरह से इन्हें बना करके कुछ दिनों के लिए स्टोर कर सकते हैं। फ्रीज़र में डाल करके अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए, दो से तीन दिन आराम से आप इसे स्टोर कर सकते हैं।
इस तरह से निकाल करके ठंडा करके अपने टोमेटो सॉस के साथ एंजॉय कीजिए या फेवरेट चटनी के साथ। आप इसे चाहें तो फ्राई करके भी खा सकते हैं। इस तरह से बनाने के बाद अगर आपको मन है इन्हें फ्राई करने का, सेलो फ्राई, डीप फ्राई या फिर तवे पर बस दो चम्मच लगा करके इन्हें दोनों तरह से उलट पुलट करते हुए गर्म कर लीजिए तो ऊपर की लेयर जब क्रिस्पी हो जाती है तो बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो लीजिए हमारा आलू का मसाला देख सकते हैं आप सभी अंदर में कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट और हेल्दी सा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो अगर आपका मन हो तो इसे फ्राई कर लीजिए और नहीं हो तो इस तरह से आप सिंपल में हल्के फुल्के नाश्ते को बना करके एंजॉय कीजिए। कैसी लगी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलती है रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।